हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी मटर मशरूम की रेसिपी। ये रेसिपी झटपट बनके तैयार हो जाती है और खाने में बहुत डिलीशियस लगती है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। मटर मशरूम रेसिपी के लिए मैंने 250 ग्राम मशरूम लिया है। इसे दो से तीन बार फ्रेश वाटर से धो के साफ़ कर लें, फिर इसे छोटे पीसेस में कट कर लें। मशरूम को मैंने यहाँ दो से तीन भाग में कट किया है और ये रहे हमारे सारे मशरूम कट के तैयार हो गए हैं। मशरूम को आप अपनी पसंद के अनुसार छोटे या बड़े आकार में कट कर सकते हैं। अब इसके बाद एक कढ़ाई ले लेंगे, गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे और उसमें दो टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। तेल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो उसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे, जैसे वन टीस्पून जीरा, दो हरी मिर्च, एक तेज पत्ता, हाफ़ इंच दालचीनी, छः काली मिर्च, दो हरी इलायची, तीन लौंग, एक बड़ी इलायची। अब सभी खड़े मसालों को तेल में डाल दें और जीरे को पफ होने तक चलाते रहें। इससे क्या है ना कि सब्ज़ी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब सारे मसाले हो गए हैं, इसमें दो मीडियम साइज़ प्याज पिसी डाल दें। अब उसी जार में थोड़ा सा पानी डाल के डाल दें, जिससे हमारी प्याज वेस्ट ना जाए। और इसे लगातार चलाते हुए प्याज को भून लें। पाँच से छः मिनट में हमारी प्याज भून के तैयार हो जाएगी। अब इसको भूनते हुए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, प्याज का कलर भी चेंज हो गया है। अब इसके बाद इसमें वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दें और इसको भी चलाते हुए पका लें। अब इसके बाद दो मीडियम साइज़ टमाटर की प्यूरी डाल दें और इसको चलाते हुए अच्छी तरह से मसालों में मिक्स कर दें। अब इसके बाद इस पर ढक्कन लगा के प्याज और टमाटर को दो से तीन मिनट के लिए पका लें। प्याज टमाटर अच्छी तरह से पक चुके हैं, इसका ढक्कन हटा के इसको अच्छी तरह से चला लें। अब इसके बाद इसमें कुछ पिसे हुए मसाले डालेंगे, जैसे हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च powder, one teaspoon kitchen king masala, one four teaspoon हल्दी पाउडर। अब यहाँ पे सभी मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखें। अब यहाँ पे मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी डाल के उसको मसालों में डाल देंगे, जिससे हमारे टमाटर वाले मसाले वेस्ट ना जाएँ। अब इस पर ढक्कन लगा के पाँच से छः मिनट के लिए पका लें। ढक्कन लगाने के बाद बीच बीच में एक से दो बार चेक करते रहें। पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, मसाले यहाँ बहुत अच्छी तरह से पक चुके हैं। मसालों से तेल भी अलग हो गए हैं, इसका मतलब कि मसाले हमारे बहुत अच्छी तरह से पक चुके हैं। अब इसमें एक कप मटर, ढाई सौ ग्राम मशरूम, दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। यहाँ पर मैंने फ्रोजन मटर यूज़ करी, इसलिए मशरूम भी साथ में डाल दिया। अब इसके बाद स्वाद के अनुसार नमक डाल दें और सभी को अच्छी तरह से चलाते हुए नमक और मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें।
अब इस पर ढक्कन लगा के चार से पाँच मिनट के लिए पका लें। अब ढक्कन हटा के इसको अच्छी तरह से चला लें। मटर और मशरूम भी हमारे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं। यहाँ पर मसालों से ऑयल भी अच्छी तरह से निकल चुका है। अब एक कप पानी डाल दें। अगर रोटी नान पराठे के साथ सर्व करना हो तो पानी कम डालें और राइस के साथ सर्व करना हो तो पानी ज़्यादा डालें। अब इस पर ढक्कन लगा के मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए इसको पका लें। अब इसके बाद वन टेबल स्पून कसूरी मेथी को हल्का सा रोस्ट करके हाथों से रब करके इसमें मिक्स कर दें। इसके डालने से इसका कलर भी चेंज हो जाएगा, इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है। अब इसके बाद वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला और फ्रेश कटी हुई धनिया डाल दें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब इसके बाद गैस की फ्लेम ऑफ़ कर दें। मटर मशरूम हमारे बन के तैयार हो चुके हैं। ये देखने में जितनी खूबसूरत दिखती है, खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसे आप रोटी, नान, पराठे या राइस के साथ सर्व करें। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल अनीता आभा किचन को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करना ना भूलें।